हलो दोस्तों सभी वायों को जेहिन दोस्तों इस वीडियो में बात करते हैं इंडियन कोस्ट गार्ड के रिगार्डिंग तो दोस्तों एक रिकूर्ड में निकल क्या आई है इंडियन कोस्ट गार्ड के अंदर नाविक जनरल डूटी और नाविक डोमेस्टिक ब्रांच के लि को बता देता हूं अंतक बने रहे हैं आल इंफोर्मेशन दोस्तों इसके अंदर बताए जाएगा क्या सलेबस रहने वाला है और क्या सेलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं नावी की जीडी के बारे में तो दोस्तों नावी की जीडी के अ उसके बाद दोस्तों इसमें एज जो है 18 से 22 साल आपकी एज होने चाहिए और दोस्तों ST और SC candidate के लिए SC, ST candidate के लिए 5 साल की इसमें age relection दिया जाएगा और OBC candidate को 3 साल का age relection तो जो टोटल जो NAVI की पदों के लिए जो recruitment है वो 225 हैं और NAVI की domestic branch के लिए 30 frequency हैं तो जो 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 होता है return exam उसके बाद जो होता है आपका PST और PET उसके बाद होता है detail medical तो दोस्तो इसी वीडियो में आपको बताता हूं क्या जो है इसका syllabus रहने वाला है तो दोस्तो इसमें NAVI की GD के अंदर दो paper होते हैं दोस्तों first section में होता है 60 number का जिसके अंदर आपको 45 मिनट का time दिया जाएगा और 25 होंगे physics के दोस्तों यह 10 plus 2 level का होगा physics और math है तो दोस्तों यह जो है NAVI की GD के लिए हैं और दोस्तों NAVI की DB के लिए NAVI DB के लिए दोस्तों only section 11 होगा यानि 60 question मिलेंगे जिसके अंदर यह सरे बस दिया होगा दोस्तों यह है DB के लिए और यह GD के अंदर दोनों paper होगे तो दोस्तों इसमें किसी परकार का negative marking नहीं होता है और दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ अगले वीडियो के अंदर आपको मैं बताऊँगा कि जो नए candidate है जो पहली बर exam दे रहे हैं उनको किस type से exam देना है कैसे login करना है दोस्तों मैं इसके practice आपको करके दिखाऊँगा जो official site पे Indian Coast Guard की site पे जो दिया वा है दोस्तों वहीं से मैं आपको step by step करके दिखाऊँ कैसे जो है आपको वहाँ question solve करना है जो पहली पर जो candidate जा रहे हैं exam देने उनके लिए तो अगले वीडियो को जरूर देखे दोस्तों धन्यवाद दोस्तों जय हिंद